वैसे तो हम लोगों का चैप्टर ख़त्म हो गया है, बट, uh, स्टार्टिंग का वो थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी पार्ट और आपका जो हेनरी लॉ है, ये दो सब टॉपिक्स रह गए हैं। बट, uh, उन दो सब टॉपिक्स में जाने से पहले हम लोग एक काम कर लेते हैं, सारा का सारा आप लोगों का जो मार्किंग है वो मार्किंग देख लेते हैं, ठीक है। वो मार्किंग जब तुम देखोगे तो पता चलेगा कि हमने कल जितनी सारी बातचीत की उतनी सारी बातचीत में से सिर्फ और सिर्फ हम लोगों के बोर्ड्स के सिलेबस में थोड़ा सा कंटेंट है, ठीक है। और उस थोड़े से कंटेंट में ही हम लोगों को अपनी गाड़ी आगे बढ़ानी है, ठीक है। बाकी मैंने कल वीडियो के एंडिंग में जो कहा था कि हम लोग एक डेरिवेशन और करेंगे जो बोर्ड्स वगैरह में आता रहता है, खैर मैंने तुम लोगों की टेक्स्ट बुक देखी, इस साल हटा दिया गया उसको, तो कोई नीड नहीं है, जितना है उतना ही है। खैर अ, देखो पेज नंबर 41 में ये जो रिवर्स ऑस्मोसिस है, यहाँ तक कि मैं मार्किंग ऑलरेडी आपको करवा चुकी थी। 2.11 यहाँ से मुझे मार्किंग कराना शुरू करना था, ठीक है। ये जो कैन यू रिकॉल है, इलेक्ट्रोलाइट्स है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स, इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। और उसके अलावा, उम, रुको रुको रुको, ठीक है, ख़त्म। ये ऊपर से कुछ मार्किंग मत करना। यहाँ पे अपना क्वेश्चन बना लो कि why the colligative properties of electrolyte solutions are greater than those for non electrolyte solution of the same concentration. तो ऑलरेडी हम इस बारे में बात कर चुके हैं कि इलेक्ट्रोलाइट जो होती है वो डिसोशिएट हो जाता है। डिसोशिएट होने का मतलब बेसिकली क्या होता है, टूटना। तो टूटकर कोई भी चीज़ क्या होगी, ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल्स में ही कन्वर्ट होगी ना। ओ माय गॉड, ऐसा लगेगा कि बादल फटेगा, बट खैर, तो इलेक्ट्रोलाइट्स डिसोशिएट हो जाता है और जो आपका नॉन इलेक्ट्रोलाइट है वो डिसोशिएट नहीं हो पाता। लेकिन इस पर्टिकुलर आंसर को पहले तो इस पॉइंट में लिखना कि Colligative Properties जो होती हैं, ठीक है, वो डिपेंड करती हैं ऑन नंबर ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है, on number of particles of solute, कि वहाँ पे सॉल्यूट के पार्टिकल्स कितने हैं, ठीक है। अच्छा, पॉइंट नंबर 2 आप ये लिखोगे कि यहाँ पे जो मैं मार्क कर रही हूँ कि इलेक्ट्रोलाइट्स जो है वो डिसोशिएट हो जाते हैं 2 और मोर आयंस में, ठीक है ना। अच्छा, और उसके बाद व्हेन डिसॉल्व इन वाटर, ये लिखना यहाँ से पूरा का पूरा, वेयर एज नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स, ठीक है, आपके डिसॉल्व नहीं हो पाते हैं, ठीक है। इसको दे देना पॉइंट नंबर 2, बराबर। पॉइंट नंबर 2 देने के बाद अपना आंसर खत्म। हाँ, फिर पॉइंट नंबर 3 में ये लिख देना कि देयरफॉर क्वेश्चन रिपीट, बराबर है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद, अ, नेक्स्ट में आ जाते हैं हम लोग, एक मिनट, हम्म, अच्छा नेक्स्ट में आ जाते हैं हम लोग। और कौन सा क्वेश्चन ले आते हैं? हम्म, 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 हम्म। अच्छा, हो सकता है देखो ये जो पर्टिकुलर स्टेटमेंट है ना, ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को इस तरीके से भी पूछा जा सकता था, एक्सप्लेन विथ एग्जाम्पल। तो अगर विथ एग्जाम्पल पूछा जाता तब क्या करते? तो देखो ऐसे केस में आपको ये करना है कि ऊपर जो मैंने वन टू थ्री पॉइंट्स बताए उस वन टू थ्री पॉइंट्स को तो लिखते, लेकिन उसके बाद एग्जाम्पल के नाम पर पता है क्या लिख देते, ये कि when NaCl is dissolved in water it produces two ions whereas sucrose does not dissociate. ठीक है, it expected then that the colligative property of point one normal NaCl is twice. अगर एग्जाम्पल पूछा जाता तो, तो एक क्वेश्चन ये बताओगे कि जो मैंने आपको ऊपर बताया है वन टू थ्री पॉइंट्स, और क्वेश्चन नंबर टू क्या बताओगे, वही सेम क्वेश्चन बट उसमें वर्ड कैसा आना चाहिए, एक्सप्लेन। तो एक्सप्लेन वर्ड जब तुम लिखोगे तो वन टू थ्री पॉइंट्स भी लिखना और ये एग्जाम्पल भी लिखना। क्या है, इस सेकंड वाले क्वेश्चन की थोड़ी प्रोबेबिलिटी कम है बट स्टिल मार्क कर लेते हैं। अच्छा, अब वेंट हॉफ फैक्टर को डिफाइन करने का क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन जो है डिफाइन वेंट हॉफ फैक्टर। तो वेंट हॉफ फैक्टर को डिफाइन इस तरीके से करोगे, it is defined as the ratio of colligative property of a solution of electrolyte divided by the colligative property of non electrolyte. ठीक है, ये उसमें नॉन इलेक्ट्रोलाइट की स्पेलिंग गलत है, ठीक कर लेना इसको। सिर्फ इतना लिखने के बाद अपना आंसर ओवर मत कर देना, ठीक है। आपको ये दोनों फॉर्मूलेज लिखने ही हैं, ठीक है, ये लिखने ही है। खैर मैंने जब तुमको ये टॉपिक पढ़ाया था तो मैं कैसे लिखती थी, न्यूमरेटर में एक्सपेरिमेंटल डिवाइडेड बाय थ्योरेटिकल, तुम वैसा भी लिख सकते हो, बट उसमें मैं यही सजेस्ट करूंगी कि अपने बोर्ड एग्जाम्स में कैसा है टेक्स्ट बुक का नोटेशन यूज़ करना, ठीक है। मेरा कैसा है आदत है, और इवन लास्ट ईयर तक तुम्हारी टेक्स्ट बुक में भी वही चीज़ें होती थी, एक्सपेरिमेंटल बाय थ्योरेटिकल। इस बार उन्होंने थोड़ा सा चेंज कर दिया, बट अगर तुम वो नोटेशन भी यूज़ करते हो तो कोई बुराई नहीं है, कोई तुम्हारे मार्क्स नहीं काट सकता, ठीक है ना। अच्छा, ये हो गया वेंट हॉफ फैक्टर को डिफाइन करने का एक तरीका, ठीक है। बट वेंट हॉफ फैक्टर को हम लोग इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं। इवन कल मैंने जो तुम्हें फॉर्मूलेज बताए डिराइव करके एसोसिएशन और डिसोसिएशन वाले, उस फॉर्मूले में हम लोग मोल्स के टर्म्स में ही तो वेंट हॉफ फैक्टर ले रहे थे, है ना। तो वेंट हॉफ फैक्टर का फॉर्मूला ये भी हो सकता है, मोलर मास के टर्म्स में भी हो सकता है, इवन वेपर डेंसिटी के टर्म्स में भी हो सकता है। और देखो आखिर बुक वाले ने थियोरेटिकल और ऑब्जर्व्ड ये वर्ड यूज़ किए ना, तो इसका मतलब अगर तुम एग्जाम में भी थियोरेटिकल, ऑब्जर्व, एक्सपेरिमेंटल ऐसे वर्ड यूज़ करोगे तो कोई गलत नहीं होगा, ठीक है। तो जब भी तुम लोगों के पास वेंट हॉफ फैक्टर का डिफाइन आए, इन चारों फॉर्मूलेज में से कोई भी दो फॉर्मूलेज लिख देना, ठीक है, बराबर, ठीक है ना। अच्छा, लेकिन अब यहाँ पे एक क्वेश्चन तुम लोगों को लिखना है, वो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको लिखो। यहाँ पे लिखना the Concept of van't Hoff factor is applicable, is applicable to which solutions, किस सॉल्यूशंस के लिए ये कंसेप्ट वैलिड है? ये है आपका क्वेश्चन नंबर वन। तो सबसे पहले तो ध्यान रखना फॉर इनफाइनाइटली डाइल्यूट सॉल्यूशंस, ठीक है, where the dissociation of electrolyte is complete, ये इसका आंसर है। क्योंकि अगर मान लेते हैं कहीं पे डिसोसिएशन नहीं हुआ, यानी कि हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ, तब आप ये नहीं कह सकते कि एन ए सी एल के दो पार्टिकल्स बनेंगे, फिर दो से कम बनेंगे। वैसे तो मैं तुम्हें ऑलरेडी कल की क्लास में वो फॉर्मूला वगैरह पूरा बता चुकी हूँ, अल्फा और आई के बीच में रिलेशनशिप, बट तुम एक बार अपनी टेक्स्ट बुक को देखो, कहीं पे भी तुमको वो दिख रहा है क्या? हाँ आगे दिख रहा है, यानी कि the concept of van't Hoff factor, ठीक है, that is I equal to N. I को एन के बराबर कब कहा जा सकता है? आई को एन के बराबर तभी कहा जा सकता है जब सोल्यूशन डाइल्यूट हो और वहां पे अल्फा की वैल्यू कितनी हो, हंड्रेड परसेंट, मतलब डीओडी पूरा हुआ हो। अदरवाइज कभी अगर अल्फा आप लोगों का अगर हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ तो ऐसे केस में बोलो क्या हो जाएगा? ऐसे केस में आप लोगों के आई और एन इक्वल नहीं होंगे। फिर क्या होंगे आई और एन? तो वो मैं ऑलरेडी कल डिराइव कर रही हूँ, अभी से मैं मार्किंग करवा रही हूँ। खैर ये फॉर्मूले तो बाबा मैंने कल जब क्लास स्टार्ट हुई थी तभी तुम लोगों को लिखवा दिए थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तुम लोग जब न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो उस मेरे साथ ये न्यूमेरिकल्स में हमें बहुत ज़्यादा नीड पड़ेगी। आपको पता होना चाहिए आई किसके सामने लगता है किसके सामने नहीं लगता है। खैर अब आगे अगर मान के चलते हैं कल को डिग्री ऑफ डिसोसिएशन इन्वॉल्व हो गया आई के फॉर्मूले में, तो हम क्या करेंगे? तो जैसा कि कल बताया गया था दो केसेस पॉसिबल हो सकते हैं, एक एसोसिएशन का केस और एक डिसोसिएशन का। बट तुम्हारी बुक में सिर्फ और सिर्फ डिसोसिएशन का केस दिया है, एसोसिएशन वाला तो दिया ही नहीं है। तो तुम्हें एसोसिएशन वाले को लर्न करने की ज़रूरत नहीं है from the point of view of board exams, ठीक है, क्योंकि दिया नहीं है। बट मैं बताया तुम्हें एक चीज़ सजेस्ट करूंगी कि आप उसको प्रैक्टिस कर लो, क्योंकि कैसा है एम एच टी सी टी वगैरह में अभी तक जो लास्ट ईयर तक का सिलेबस रहता था उसमें डिसोसिएशन रहता था और एसोसिएशन भी रहता था। इस साल उन्होंने सिर्फ एसोसिएशन को कर दिया, सॉरी डिसोसिएशन कर दिया है। तो उसमें कैसा है, तुम अगर कहीं भी आगे का फ्यूचर का एग्जाम दोगे कोई भी कॉम्पिटेटिव, तो ऐसा तो नहीं है ना कि उनके बोर्ड्स के सिलेबस में भी वो चीज़ ना हो, तो इसीलिए ये चीज़ आपको आनी चाहिए। खैर एसोसिएशन तो हमारे सिलेबस में नहीं दिया इस साल, बट डिसोसिएशन को लर्न करो, बट एसोसिएशन भी आपको आना चाहिए। और कोई कठिन तो नहीं है वो, केमिकल इक्विलिब्रियम आती है तो वो भी आता है, केमिकल इक्विलिब्रियम से ही तो अपन पूरा क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। और बाद में तो सिर्फ मैथमेटिक्स लगाइए कॉमन निकालना, और सभी लोग टेंथ तक मैथ्स पढ़कर आए हो, इवन इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स है, तो इतना बेसिक मैथ्स तो तुम्हें आता ही है। खैर इसकी मैं मार्किंग करा देती हूँ ग्रीन कलर से।
Consider an electrolyte A X B Y. अब देखो इसने कैसा इलेक्ट्रोलाइट लिया, ए एक्स बी वाई, चलो खैर, और इसके पास देखो फॉर्मूला क्या निकल के आया, वही निकल के आया ना जो मेरा निकल के आया कल। कल मेरा क्या निकल के आया था, I equal to one plus alpha N minus one, यही निकल कर आया ना। मतलब आप स्टार्टिंग में क्या इलेक्ट्रोलाइट लेते हो उससे फर्क नहीं पड़ता, बट मैं तुम्हें सजेस्ट करूंगी बुक की लैंग्वेज में मत जाओ, ये लैंग्वेज बहुत ही कठिन है। मैंने कल जैसा लिखवा कर दिया है ना वैसा लिखो, ठीक है। इस पर्टिकुलर इलेक्ट्रोलाइट की जगह मैंने तुम लोगों को याद करो कल क्या लिखवा कर दिया था, मैंने लिखवा के दिया था ए आपका कन्वर्ट हो रहा है एन टाइम्स, ए नहीं लिखना था बल्कि मैंने I think वहाँ रिएक्टेंट लिखा था, है ना, तो मैंने वहाँ लिखा था रिएक्टेंट आपका कन्वर्ट हो रहा है एन टाइम्स ऑफ प्रोडक्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे consider an electrolyte that dissociates in aqueous solution as, बस इतना लिखना। वो electrolyte A X B Y है, बी वाई ए एक्स है, ये सब मत लिखो, फालतू के चोचलों में मत पड़ो। मैंने वहाँ पे इनिशियल मोल्स कितने लिए थे, ए, तो यहाँ पे भी तुम अपने इनिशियल मोल्स ए कर दो। हमने केमिकल इक्विलिब्रियम में ऐसे ही सीखा है, जब हम इक्विलिब्रियम पे होंगे तो ए में से एक्स जाएगा, है ना, ये रिएक्टेंट का क्या हो जाएगा ए माइनस एक्स, और प्रोडक्ट का कितना हो जाएगा एन टाइम्स ऑफ एक्स। फिर बाद में हम लोग एक्स को क्या करते हैं, ए टाइम्स ऑफ अल्फा से सब्सटीट्यूट करते हैं, तो यहाँ पे ए माइनस ए अल्फा और यहाँ पे हो जाएगा X times of A alpha. ये सब काट दो, ये जितना लिखा है ना ये सब काट दो, ये मत करो, जैसा कल क्लास में सिखाया ना वैसा करो। और वहां पे बस नीचे लिख देना कि where alpha is DOD, DOD का फुल फॉर्म लिखना, शॉर्ट फॉर्म मत लिख देना, डीओडी मतलब डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, ठीक है। डन हो गया हमारा डीओडी के बारे में कहानी, ओके डन। अब उसके बाद ये लिखना टोटल मोल्स आफ्टर डिसोसिएशन, तो टोटल मोल्स आफ्टर डिसोसिएशन कितने हो जाएंगे, कितने हो जाने हैं बताओ, ए माइनस ए अल्फा, ठीक है, अच्छा, और यहाँ ये, अच्छा ये एक्स मैंने गलती से लिख दिया, और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा N times of A alpha plus N times of A alpha. फिर बाकी इसके आगे किस तरीके से कॉमन निकाला है नहीं, ये सब मैंने कल की जो क्ला-, वीडियो था ना, या कल की जो आपकी क्लास थी उसमें मैंने करके दिखाया है, तो जैसा मैंने वहाँ करके दिखाया उसी स्टेप्स के थ्रू आगे आना, और क्या आ जाएगा आंसर, ए प्लस यही आएगा ना आंसर, जो भी आएगा मैंने कल के इसमें करके दिखाया था, खैर वो कर लेना। उसके बाद ये काट देना, फिर ये फॉर्मूला लिखना कि van't Hoff factor is given by I equal to actual moles of particle in solution after dissociation, मतलब डिसोसिएशन के बाद कितना मिला वर्सेस कितना लिया था। तो कल के जो थे नोट्स उसमें जैसी जैसी स्टेप्स है वैसी करना, फॉर्मूले तक पहुंच जाना। तो ये बुक के अकॉर्डिंग ये चीज मत करो। खैर ये किसके लिए है, आप लोगों के डिसोसिएशन के लिए, एसोसिएशन की चीज तुम्हारे सिलेबस में नहीं है इसलिए मैं नहीं करवा रही हूँ, है ना। अब देखो बोर्ड्स के इसमें क्या लिखा है कि आंसर इन वन और टू सेंटेंसेस, इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन है। क्या बोला है, what is van't Hoff factor. तो मैंने अभी जो आपको मार्क करवाया, पहले वेंट हॉफ फैक्टर को डिफाइन करना, उसका सिंबल लिखना, it is denoted by the symbol I, उसके बाद एक आधी फॉर्मूला लिख के बात को खत्म कर देना।
ठीक है। फिर देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या पूछा है, ये सब नोट्स कॉपी में लिखना है वापस वापस, ये मत बोलना कि मैडम तभी तो लिख लिया ना, फिर से लिखो, एक्सरसाइज है ना। उसके बाद how is van't Hoff factor related to degree of ionization, ये बेसिकली डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के बारे में ही पूछ रहा है। तो अभी ये जो ऊपर तुम लोगों को मैंने पूरा फॉर्मूला डिराइव करवाया, ये वाला, यही फॉर्मूला उठाकर आपको छापना है। तो तुम ये समझो कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को पूछने के तरीके कितने सारे हो सकते हैं। कल को हो सकता है यही पर्टिकुलर क्वेश्चन तुम्हें इस तरीके से आ जाए, शो that, show that के फॉर्म में आ जाए कि शो that करिए ये चीज होगी। कल को इस तरीके से आ जाए what is the relationship between van't Hoff factor and degree of dissociation. अभी फिलहाल कैसा पूछ लिया उसने, डिग्री ऑफ आयनाइजेशन के टर्म्स में पूछ लिया। सो तरीके बदल सकते हैं, है ना, बट आंसर जो है वो थोड़ी ना बदलेगा, राइट। और हमने आज जो मार्किंग की उसके बेसिस पर और भी कुछ यहाँ पे लिखा जा सकता है क्या, एक बार देख लेते हैं। अ, हम्म, ये देखो, derive the relationship between degree of dissociation and van't Hoff factor, है ना। तो वही जो मार्क कराया वही सेम टू सेम यहाँ पर भी आपको लिखना है। तो खैर तीसरी बार मत लिखना, उस एक ही क्वेश्चन के मतलब आंसर एक ही बार लिखना और उसके ऊपर क्वेश्चन तीन लिख देना कि ऐसे पूछा जा सकता है, ऐसे पूछा जा सकता है, ऐसे पूछा जा सकता है, मतलब क्वेश्चंस को और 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 करके तुम डाल देना। और कोई क्वेश्चन है इस पर्टिकुलर टॉपिक से? नहीं, और कोई क्वेश्चन नहीं है। अच्छा, थोड़ा बहुत और देख लेती हूँ मैं, कहीं नज़र घुमाते हुए मिल जाए। नहीं, और कुछ नहीं है। खैर, तो ये चैप्टर की मार्किंग खत्म हो चुकी है। हम लोगों ने स्टार्टिंग का इंट्रोडक्शन वाला पार्ट अभी छोड़ा था और हेनरी लॉ वाला पार्ट मैंने नहीं पढ़ाया था, तो इंट्रोडक्शन की मार्किंग मैं अभी करा देती हूँ। हेनरी लॉ जब मैं पढ़ाऊंगी तो उसके बाद मैं उसकी मार्किंग करा दूंगी, ठीक है। अच्छा, अभी इसमें हम लोगों को क्या करना है, हम्म, देखो ये जो टाइप्स ऑफ Solution का चार्ट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। अब जैसे टाइप्स ऑफ Solution का मतलब बेसिकली उन्होंने क्या किया है, Solution दो चीज़ों से बनता है, सॉल्यूट से और सॉल्वेंट से। अब उन्होंने क्या किया, सॉल्यूट को देखो तीनों केसेस में सॉलिड रखा और सॉल्वेंट को एक बार लिक्विड किया, एक बार सॉलिड किया, एक बार गैस किया। फिर एक बार उन्होंने सॉल्यूट को तीनों ही केसेस में लिक्विड रखा और सॉल्वेंट को उन्होंने लिक्विड किया, सॉलिड किया, गैस किया। तो ऐसे टोटल कितने कॉम्बिनेशन बने, नाइन, और बाजू में उनके एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। ये चार्ट ऑलरेडी एक बार बोर्ड एग्जाम से पूछा जा चुका है, ठीक है। क्वेश्चन इस तरीके का आया था, define solutions and discuss the various type of solutions. And even जो लास्ट ईयर की किताब हुआ करती थी उसमें ये पर्टिकुलर क्वेश्चन एक्सरसाइज में भी था। तो ये चार्ट आपको हुबहू ऐसे का ऐसा ही पेपर में बनाना है। ज़रूरी नहीं है कि आप चार चार एग्जाम्पल दो जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, हाँ, बट आपको एटलीस्ट एक एक एग्जाम्पल तो चार्ट में देना ही है।
और इवन इस क्वेश्चन को एमसीक्यू के फॉर्मेट में भी पूछा जा सकता है कि बताइए, कल को पूछ लेगा कि बताओ एमालेगम किस प्रकार का Solution है, तो इसको पता आना चाहिए कि एमालेगम बनाते वक्त सॉल्यूट आपका लिक्विड होता है और सॉल्वेंट आप लोगों का सॉलिड होता है। तो यानी कि कौन से कैटेगरी का है, लिक्विड इन सॉलिड, इसको ऐसे लिखते हैं। जो सॉल्यूट होता है उसको आगे लिखते हैं, जो सॉल्वेंट होता है उसको पीछे लिखते हैं। Liquid in solvent, liquid in gas. कल को पूछ लिया कि एयर किस प्रकार का Solution है, तो आपको आना चाहिए कि वो गैस इन गैस का Solution है। तो ये चार्ट बेसिकली आपको याद करना है, ठीक है। और इसका क्वेश्चन आपसे किस तरीके से पूछा जाएगा, डिफाइन Solution. अगर Solution का डिफाइन पूछा गया तो आ, ये आएगा, the solution is a homogeneous mixture of two और मोर प्योर सब्सटेंसेस, ठीक है। और यहाँ से लेके यहाँ तक ये लिख देना, ये क्वेश्चन आ गया डिफाइन Solution, ठीक है। पहले तो एक्चुअली तुम्हारी बुक में जब लास्ट ईयर तक की किताबों में इंट्रोडक्शन जो होता था उसमें कोलाइडल पार्टिकल्स, ट्रू Solution, इनके बारे में भी होता था। खैर इस साल नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। खैर नेक्स्ट में पूछा जाएगा आपका क्वेश्चन देखो इस तरीके का रहेगा, डिफाइन Solution, ये आप लोगों का एक क्वेश्चन आ गया। And and discuss its types, और उसके आपसे क्या पूछ लेगा, टाइप्स पूछ लेगा, ये इस तरीके से आपसे पूछ लेगा, ठीक है। अच्छा, तो पहले तो डिफाइन तो मैं ऑलरेडी तुम्हें मार्क करा चुकी हूँ, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद जब डिस्कस it types पूछेगा तो डिस्कस इट्स टाइप्स में देखो ऐसा लिखना है इसको, अम, रुको, ये लिखना point, the solute and the solvent, ठीक है, may be in any of the three state, that is solid, liquid and gas, इनमें से कोई भी हो सकते हैं, है ना। ऐसा कोई ज़रूरी तो नहीं है कि सॉल्यूट लिक्विड नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। अच्छा, उसके बाद ये लिखना, this give rise to nine type of solution depending upon the states of solute and solvent. उसके बाद फिर ये चार्ट ड्रॉ करना, ठीक है। तो ये हो गया तुम लोगों की इंट्रोडक्शन के फर्स्ट पेज से इतना। बट खैर इस पूरे के पूरे चैप्टर में हम लोग कौन से वाले केस को पढ़ रहे हैं, हम लोग इस केस को पढ़ रहे हैं, सॉलिड इन लिक्विड केस को पढ़ रहे हैं। हम गैस इन गैस नहीं पढ़ रहे हैं, हम गैस इन सॉलिड नहीं पढ़ रहे हैं, हम लिक्विड इन लिक्विड नहीं पढ़ रहे हैं, हम यहाँ पे सॉलिड इन लिक्विड पढ़ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा आ, बाकी तो जब हमने आयोनिक इक्विलिब्रियम चैप्टर पढ़ा है, ठीक है, तो आयोनिक इक्विलिब्रियम में ये सब मैंने तुम लोगों को ऑलरेडी बताया है कि प्रेसिपिटेशन की कंडीशंस क्या होती हैं। देखो बेसिकली कैसा है कि आयोनिक इक्विलिब्रियम को इलेवेंथ का पार्ट माना जाता था अभी तक, तो कायदे से आयोनिक इक्विलिब्रियम इलेवेंथ में आती थी और फिर Solution चैप्टर आता था। तो कई लोग ऐसे हो सकते हैं जिन्होंने माइट भी, जो अपने ट्यूशन के नहीं है, जिन्होंने आयोनिक इक्विलिब्रियम बाद में पढ़ने वाले हैं, तो उनको लगेगा अरे ये तो चैप्टर पहले है, तो पहले आयोनिक इक्विलिब्रियम कैसे पढ़ सकते हैं। तो आयोनिक इक्विलिब्रियम पहले ही पढ़ा जाता है। अगर आप एनसीईआरटी की किताबें वगैरह देखोगे ना, इवन लास्ट ईयर तक जब हमारा महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का सिलेबस पुराने टाइप का हुआ करता था, तो आयोनिक इक्विलिब्रियम इलेवेंथ का ही पोर्शन हुआ करता था। ये फर्स्ट टाइम बोर्ड एग्जाम्स में ये ट्वेल्थ का पोर्शन हुआ है, ठीक है। और जो तुम्हारे ट्वेल्थ में एक बहुत लंबा चौड़ा चैप्टर हुआ करता था मेटलर्जी, उसको हटा दिया गया है सिलेबस से। मुश्किल से एक या दो पन्ने हैं मेटलर्जी के बारे में, वो भी पी ब्लॉक में। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि उन्होंने मेटलर्जी हटा दी, क्योंकि बहुत रटना पड़ता था उसमें अननेसेसरी। मतलब तुम ये सोचो, एक तो चैप्टर का वेटेज भी छः मार्क्स के आसपास का था, ऊपर से रटना खतरनाक था। तो इससे बेटर है कि आयोनिक इक्विलिब्रियम जैसा चैप्टर उसके बदले में आया है। बहुत सारे पढ़ने वाले जो लड़के लड़कियाँ हैं उनको बहुत सुकून मिला होगा कि अरे यार को रटना भी कम पड़ रहा है और मार्क्स स्कोरिंग भी है। खैर, तो जिन्होंने आयोनिक इक्विलिब्रियम पढ़ा है उनको प्रेसिपिटेशन क्या होता है, सॉल्युबिलिटी क्या होता है, ये सब कुछ उनको पता है, राइट। वो सारी चीज़ें हमने वहाँ पे ऑलरेडी आयोनिक इक्विलिब्रियम में क्या किए हैं, याद किए हैं। अच्छा खैर, अम, देखो, हम्म, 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 एक मिनट रुकना। हाँ देखो, मैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर चैप्टर में तुम्हें सैचुरेटेड Solution क्या होता है, अनसैचुरेटेड क्या होता है, सुपर सैचुरेटेड क्या होता है, इसकी डिफाइन मार्क करवा रही हूँ, ठीक है। ये हो गया आप लोगों का सैचुरेटेड Solution की डेफिनेशन, ये मार्क कर लेना, डिफाइन सैचुरेटेड Solution। उसके बाद ये जो पिंक कलर से मैं मार्क करवा रही हूँ ये सुपर सैचुरेटेड Solution की डेफिनेशन है, ठीक है। उसके बाद मैं जो रेड वाले से मार्क करवा रही हूँ, और एक मिनट, हम्म, यहाँ पे रेड वाले का यहाँ से लिखना when, when, when के बाद ये लिखोगे tiny crystal of solute is added, is added के में एक मिनट रुको, हाँ, is added to saturated solutions, is added to saturated solution, then, then precipitation occurs, ठीक है, then precipitation occurs and solution becomes super saturated, ठीक है, बिकम सुपर सैचुरेटेड। तो अगर सुपर सैचुरेटेड की डेफिनेशन आएगी तो ये लिखोगे दोनों, वो pink marking plus red marking, ठीक है। अच्छा, और उसके अलावा हम्म, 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 ये जो तुम्हारा पॉइंट है इसको भी लिखोगे, इसको कहाँ लिखोगे, सैचुरेटेड Solution की डेफिनेशन के साथ, ऐसा लिखना, एट सैचुरेशन पॉइंट, ऐसा लिखना, एट सैचुरेशन पॉइंट, मतलब सैचुरेशन पॉइंट पे क्या होता है, ठीक है, ये इस तरीके से। और उसके बाद सॉल्युबिलिटी की डेफिनेशन यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है, और इसकी यूनिट जो होगी मोल लीटर इनवर्स, बस ये सॉल्युबिलिटी की डेफिनेशन। फिर कौन-कौन से फैक्टर्स है सॉल्युबिलिटी को इफेक्ट करते हैं, ये हम कल की क्लास में पढ़ेंगे। और साथ ही साथ में तुम्हारी लाइफ में कल एक और लॉ आएगा, हेनरी लॉ, उसके बाद तुम खुद देखो ये चैप्टर तुम्हारा हो जाता है ओवर, है ना। तो डन फिर हम लोगों का ये कहानी। तो कल का जो दिन रहेगा वो आखिरी दिन रहेगा तुम्हारे सोल्यूशन चैप्टर को। एक बार देख लेते हैं कि क्या-क्या चैप्टर्स हमारे हो चुके हैं और क्या-क्या बाकी है। खैर अभी सॉलिड स्टेट तो हमें गुजरे ज़माने में पहले ही कर चुके थे, तो सॉलिड स्टेट में देखो कोई दिक्कत नहीं है। आयनिक इक्विलिब्रियम कर चुके हो, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कर चुके हो, इवन थर्मोडायनेमिक्स भी हो चुका है, इसके पहले ही हमने किया। सॉल्यूशंस भी परसों हो गया, यानी कि फिजिकल केमिस्ट्री के स्टार्टिंग के पांच चैप्टर्स तुम्हारे डन हैं। अब फिजिकल केमिस्ट्री का एक ही बहुत उपयोगी, बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर बाकी है, that is chemical kinetics. Chemical kinetics हम लोग अभी सॉल्यूशंस के बाद ही फ्रॉम थर्सडे ऑनवर्ड स्टार्ट करेंगे। थर्सडे से याद रखना तुम लोग, नहीं थर्सडे नहीं फ्राइडे से, हाँ फ्राइडे से केमिकल काइनेटिक्स स्टार्ट हो जाएगी, as well as from Friday onwards तुम लोगों की कॉपी चेकिंग भी शुरू हो जाएगी। किस चीज़ की कॉपी चेकिंग? ये solution and Colligative Properties वाली की, ठीक है, इसमें जो न्यूमेरिकल्स हैं उसकी कॉपी चेकिंग। तो वैसे तो मैंने तुम्हें molality, molarity, mole fraction revise करवा लिया था इस चैप्टर को स्टार्ट करवाने से पहले ही, बट स्टिल फिर से तुम्हारे पास वक्त है ताकि उस वक्त जिन लोगों ने क्लास छोड़ दी थी वो लोग अभी फिर से रिवीजन करके क्लास में ताकि घुस सके। खैर तो फ्राइडे से केमिकल काइनेटिक्स स्टार्ट हो रही है और फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड्स हम लोग जो नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे that would be halogen derivatives. मतलब आप दो दो चैप्टर साइमल्टेनियसली चलेंगे, एक आपका फिजिकल केमिस्ट्री और उसके बाद एक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। ज़्यादा देखो कुछ पेंडिंग है नहीं हमारा, सिर्फ ये चार चैप्टर्स हमारे बाकी हैं और देखो ये दो चैप्टर्स हमारे बाकी हैं, मतलब सिर्फ छः चैप्टर्स हमारे सिलेबस में बाकी हैं। केमिकल काइनेटिक्स तो तुम्हारा इसी मंथ हो जाएगा ख़त्म। बहुत ही प्यारा चैप्टर है, बहुत ही प्यारा। मतलब मेरे को अगर पूरा अगर तुम पूछो कि पूरे केमिस्ट्री के टेक्स्ट बुक में अगर आपको चैप्टर्स पढ़ने हो तो मैं पर्सनली देखो क्या प्रेफर करूँगी। मैं पर्सनली केमिकल काइनेटिक्स प्रेफर करूँगी, सॉलिड स्टेट प्रेफर करूँगी, सॉल्यूशंस प्रेफर करूँगी और थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आयनिक इक्विलिब्रियम में काफ़ी ज़्यादा खिचड़ी मचती है। एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप 16, 17, 18 ये चैप्टर है तो ईजी, क्योंकि जिस इंसान ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड की पीरियोडिसिटी पढ़ी है उसको ये कठिन नहीं जाता है ना, बट जिसने नहीं पढ़ी है उसको बहुत कठिन जाता है। और दूसरी बात कठिन की बात नहीं है, इसमें रट्टा मारने वाला बहुत है, तो इसीलिए मैं उस चैप्टर को नहीं करूँगी। हाँ, नीचे जो दूसरा चैप्टर है D block and F block element, उसमें मैंने ट्रांजिशन करा दिया, इनर ट्रांजिशन बाकी है। वो चैप्टर बहुत ईजी है, उसका वेटेज भी ठीक ठीक होता है। मतलब ग्रुप नंबर 16, 17, 18, मतलब चैप्टर नंबर 7 और चैप्टर नंबर 8 में अगर कोई मुझे ऑप्शन देता है मैं चैप्टर नंबर 8 पढ़ूंगी, 7 नहीं पढ़ूंगी मैं। खैर 9 तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वो तो नहीं छोड़ा जा सकता। नीचे के जो 3 चैप्टर्स हम ऑलरेडी कर चुके हैं, 14, 15, 16, वो भी नहीं छोड़ना चाहिए कभी भी आपने। अब बचते हैं 10, 11, 12, 13। तो देखो अगर आपका बोर्ड्स का सिलेबस बोर्ड्स के होने से पहले कम से कम टू टू थ्री मंथ्स पहले अगर कंप्लीट हो रहा है तो ऐसे में तो आपको फिर कुछ भी नहीं छोड़ना चाहिए। हाँ, अगर आपने भी प्रॉपरली प्रॉपर तरीके से पहले से पढ़ाई कर रहे हो तो, अगर मान लेते हैं ऐसा है कि तुमने अभी तक इनमें से एक भी चैप्टर नहीं पढ़ा है और तुम आगे जाके डायरेक्टली सारे चैप्टर्स में कूदना चाह रहे हो, तो ऐसा फिर नहीं होता है। खैर जो भी है, बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पढ़ो। और जब हम लोग ये ग्रुप नंबर 16, 17, 18 वाला चैप्टर करेंगे ना, तो हम लोग इलेवेंथ क्लास की क्लास को रिवाइज करते हुए इसको करेंगे, क्योंकि 16, 17, 18 ये वाली चीज़ अगर मैं तुमको डायरेक्टली दे दूँ कि लो पढ़ो, तो तुम्हें मेरा देखो कुछ नहीं जाएगा, क्योंकि बेसिकली ये इलेवेंथ का पार्ट है और जो लोग इलेवेंथ में तो लेट एडमिशन थे उनको दिक्कत होगी, या जिन्होंने नहीं पढ़ा उस वक्त ध्यान से उनको दिक्कत होगी। तो इसलिए अपन लोग इसको शुरू से शुरू करेंगे। इलेवेंथ का एक टॉपिक पढ़ा करेंगे, फिर इसका एक टॉपिक पढ़ेंगे, फिर इलेवेंथ का एक टॉपिक, फिर इसका एक टॉपिक, सो that कि तुम्हें समझ में आता जाए कि अच्छा ये जो वर्ड बोल रही है ये क्या है, किस तरीके से है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, बाकी अभी केमिकल काइनेटिक्स के लिए आप रेडी रहिए and from Monday onwards halogen derivatives पे रेडी रहिए। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अब तुम्हें जुलाई मंथ से पढ़ना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि अब तुम अगर मान के चलो, इमेजिन कि सबसे रेंगने रेंगता कौन, I think snail सबसे कच-, सबसे स्लोएस्ट एनिमल होता है ना, अगर उसकी गति से भी पढ़ोगे ना, एक महीने में मान लो तुमने एक ऑर्गेनिक का भी चैप्टर पढ़ा, you have 4 months for these 4 organic chapters, July, August, September, October. By October onwards, बल्कि अक्टूबर तक जाएगा नहीं ये चीज़, अभी ख़त्म हो जाएगी नेक्स्ट मंथ तक ही, खैर नेक्स्ट मंथ या सितंबर तक ये सिलेबस ख़त्म। फिर अपन लोग आएंगे अपना revision, revision, practice, problem, learning पूरा एकदम। यही एटीट्यूड अपने बाकी सिलेबस में भी रखना, जल्दी जल्दी करना, जल्दी जल्दी आगे बढ़ना। ठीक है, चलो फिलहाल इस चीज़ को यहाँ रोकते हैं। अ, मार्किंग जिस दिन की जिस दिन मिलती है ना उसी दिन लर्न कर लेना, टेस्ट का वेट मत करना, टाइम टू टाइम पीछे की चीज़ें रिवाइज करना। जो लड़का या लड़की किसी और पे डिपेंडेंट होता है कि अरे जब मेरे स्कूल में टेस्ट होगा, जब मेरे ट्यूशन में टेस्ट होगा, जब मेरे मम्मी पापा चप्पल जूते मारेंगे तब मैं पढ़ूंगा, वो लड़का या लड़की किसी भी दुनिया के एग्जाम में एक्सेल करने के लिए नहीं बना होता है, वो फेलियर ही होता है। चाहे कितना भी बुरा लगे, अरे हमें फेलियर कैसे बोल सकते हो, बट वो तुम्हारी खुद की हैबिट है, तुम खुद को फेलियर बना रहे हो। तुम्हारे कितने मार्क्स आते हैं वो मायने नहीं रखता है, तुमने मेहनत कितनी की है वो मायने रखती है। ठीक है, तो ऐसे केस में अभी से अगर तुम थोड़ा-थोड़ा पढ़ते जाओगे ना, एट the end मतलब जब बोर्ड एग्जाम्स तुम्हारे आने वाले होंगे, तुम ये याद रखो 16 चैप्टर्स तुम्हें मुंह जबानी रटे हुए होंगे, बीच में कोई तुमसे कुछ भी पूछ ले सब रटा हुआ होगा। सोचो मेरे को मेरी 10th class की हिस्ट्री अभी तक याद है। फिर तो ऐसे केस में वो चीज़ें कैसी थोड़ी थोड़ी अभी से बिल्डअप करते जाओ। कितने चैप्टर्स हो गए बताओ मेरे पढ़ाकर, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16 में से 10 चैप्टर्स मैं पढ़ा चुकी हूँ, आधा सिलेबस खत्म कर चुकी हूँ ट्वेल्थ का। और ऐसा बिल्कुल नहीं किया है कि इलेवेंथ को स्किप किया है, इलेवेंथ के जितने भी मेजर टॉपिक्स थे वो सब पढ़ाए हैं तुमको, केमिकल बॉन्डिंग से लेकर हर चीज़, ताकि तुमको यहाँ पे दिक्कत ना आए जब तुम ऑर्गेनिक पढ़ो या ग्रुप 16, 17, 18 पढ़ो। तो ऐसे में बिना स्किप किए अपन ने एकदम स्लो मोशन में पढ़ा है, तो तुम वैसे ही स्लो मोशन में लर्न भी करते जाओ, बहुत फ़ायदा होगा। बाद के लिए मत छोड़ो, बाद में ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स नहीं बनने वाली है, ठीक है। चलो इस चीज़ को फिलहाल यहाँ रोकते हैं, कल इसके आगे से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। हेनरी लॉ पढ़ेंगे कल के दिन।